So hey guys, welcome back to another video. This is Ayush and आज मैं आप लोगों के साथ में एक detailed walk around review share करने वाला हूँ the all new twenty twenty Hyundai i twenty के बेस वेरिएंट magna का। इस वेरिएंट में आपको क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं उन सभी के बारे में बात करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को एक छोटा सा अपडेट देते हुए चलूँ, अगर आप अपनी पुरानी कार को सेल करना चाहते हैं तो कार्स ट्वेंटी फोर आप लोगों के लिए काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पर जाइए, फ्री में अपॉइंटमेंट बुक करवाइए, अपनी गाड़ी का इंस्पेक्शन करवाइए। अच्छी प्राइस मिले तो सेल कर दीजिए, अगर नहीं मिले तो सेल मत करिए, बट इंस्पेक्शन करवाने में क्या जाता है, तो डेफिनेटली उस लिंक पे जाके अपॉइंटमेंट एक बार ज़रूर से बुक कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक अच्छा सा आपको फ्रंट लुक जो इसका है वो बता देता हूँ, because definitely जो i twenty का फ्रंट लुक है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब जब आप बेस वेरिएंट की बात करते हैं तो कई सारे जो स्टाइलिश एलिमेंट हैं वो कंपनी हटा देती है, बट डेफिनेटली ये जो magna वेरिएंट है इसके अंदर आप लोगों को जो है बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये बेसिक वेरिएंट है। अब इसमें क्या कुछ मिलता है उन सभी फीचर्स की स्टार्टिंग करते हैं, बात करते हुए आगे चलते हैं। तो हेलोजन हेडलैम्प मिल जाते हैं, हेलोजन में आपको टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। नीचे की साइड आएंगे तो फॉग लैम्प असेंबली में अगेन आपको प्रोजेक्टर फॉग लैम्प मिलते हैं जो कि टॉप एंड वेरिएंट में भी मिलते हैं। L E D D R Ls यहाँ पर दी गई है, तो ये काफ़ी अच्छी हाउसिंग है। इसके जो डिज़ाइन है, जो स्ट्रक्चर है वो काफ़ी अच्छा लगता है। अगेन जो सबसे बेस्ट लुकिंग पार्ट इसका वो है इसकी जो बोनेट की क्रीजेस वगैरह हैं, जो ये लाइंस जा रही हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इसको एरोडायनेमिक अपील जो है वो प्रोवाइड करती है। फ्रंट ग्रिल की अगर बात करें तो ब्लैकआउट सराउंड के अंदर आपको कंप्लीट फ्रंट ग्रिल मिलती है। Hyundai का लोगो क्रोम के अंदर मिलता है, यहाँ पर नंबर प्लेट और नीचे जो है एयर डैम्स के साथ में ये ड्यूल टोन के अंदर बम्पर दिया हुआ है जो कि पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में आता है। तो ये जो फ्रंट डिज़ाइन है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है जैसा कि आपने स्पोर्ट्स वेरिएंट में देखा था। अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करिए और उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। तो फ्रंट लुक आप लोगों ने अच्छी तरीके से देखा। अब साइड लुक की बात करते हैं कि साइड फेस में आपको क्या कुछ इसके अंदर मिल जाता है, ये कितनी अलग है टॉप एंड वेरिएंट से। तो सबसे पहले जो आपको चेंज मिलेगा वो है फेंडर के ऊपर आप लोगों को यहाँ पर जो है ये इंडिकेटर्स माउंट मिलेंगे। तो ये थोड़े से ऑड लगते हैं, लाइक कि यार ये नहीं होने चाहिए थे, बट अगेन आप बेस वेरिएंट परचेस कर रहे हैं तो ये यहीं पर आपको मिलेंगे। जो नेक्स्ट चेंज है वो है इसके टायर्स। आपको इसके ऊपर सभी में जो है आप लोगों को जैसे स्टाइल व्हील या जो डायमंड कट अलॉय व्हील्स है वो सिक्सटीन इंचेस में मिलते थे, बट इसमें आपको one eighty five sixty five R fifteen steel rims मिलेंगे। बट वन मोर थिंग, यहाँ पर कंपनी ने इसके अंदर स्टैंडर्ड जो है ये व्हील कैप्स दिए हैं और ये नट्स के अंदर कंप्लीट पैक है, तो ये जो है हटेंगे नहीं और दूर से देखने में जो है ये भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। और साइड की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको ये पियानो ब्लैक फिनिश मिलती थी, बट वो इस वेरियंट में आपको जो है वो नहीं देखने को मिलेंगी। और एक जो चीज़ मतलब लाइक यहाँ से इस एंगल से दिखाता हूँ, ये जो लाइन है ये बहुत ही प्यारी लग रही है। लाइक कंपनी ने जो इसके डिज़ाइन करी है ना वो काफ़ी अच्छी है। अब आगे बढ़ते हैं और मिरर्स की तरफ चलते हैं। तो अगेन यहाँ पर कोई पडल लैंप या जो लैंप वगैरह हैं, लाइक जो इंडिकेटर्स वगैरह होते हैं वो तो होते नहीं है। इसको आपको हाथ से ही बंद करना पड़ेगा, खोलना पड़ेगा।
गेट में एक मिनट आपको बंद कर देता हूँ, लाइट्स आपको बताने के लिए मैंने लाइट्स ऑन रखी थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको ये इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल मिलता है, बट फोल्डेबल जो है वो नहीं है ये ओ आर वी एम। जो नेक्स्ट आप लोगों को चीज़ देखनी चाहिए वो है यहाँ पे कंप्लीट ये विंडो जो है वो ब्लैक कलर की सराउंड्स के साथ में आती है, क्रोम सराउंड्स यहाँ पर नहीं मिलती है, बट वो अगेन आप एक्सेसरीज के अंदर एड ऑन कर सकते हैं। बी पिलर ब्लैकआउट ट्रीटमेंट में दिया गया है। हैंडल्स जो हैं, डोर हैंडल्स, ये अभी भी सेम शेप के अंदर हैं और बॉडी कलर के अंदर दिए गए हैं। तो यहाँ पर भी आपको कहीं से भी बेस वेरिएंट वाली फील आती नहीं है। स्पोर्ट्स वेरिएंट में भी आपको सेम इसी टाइप का जो है पूरा स्ट्रक्चर मिलता है। इधर क्वार्टर पैनल ग्लास और ये वाली जो स्ट्रिप है वो आती है क्रोम में इनके ऊपर वेरिएंट्स में, बट यहाँ पर अगेन कॉस्ट कटिंग करके ब्लैक जो है वो आसपास यहाँ पर स्ट्रक्चर इस टाइप से दिया है। अब आ जाते हैं पीछे की साइड में। पीछे भी आप लोगों को ऑलमोस्ट सभी फीचर्स मिल जाते हैं जो कि दूसरे वेरिएंट्स में आपको मिलते हैं। क्या कुछ नहीं मिलेगा वो भी बताते हुए चलूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे ऊपर आपको यहाँ पे शार्क फिन एंटीना जो है वो नहीं मिलता है, रियर स्पॉइलर मिलता है, स्टॉप माउंट लैंप मिलते हैं, डिफॉगर यहाँ पर मिस है, वाइपर जो है, वॉशर है, वो सभी चीज़ें यहाँ पर मिस हो जाती है। बट साइड में ये शोल्डर स्पॉइलर जो है वो अगेन यहाँ पर अभी भी अवेलेबल है। टेल लैम्प्स जो हैं वो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, इनमें कोई लुक्स वगैरह में चेंजेस नहीं किए गए हैं। ये वाला जो पोर्शन है वो भी यहाँ पर कंपनी ने दिया है, बट जो एक क्रोम स्ट्रिप इसके अंदर आती थी वो अब यहाँ से मिस हो गई है। आई ट्वेंटी की बैजिंग यहाँ दी गई है, Hyundai का लोगो दिया हुआ है, दो पार्किंग सेंसर मिलते हैं, टॉप एंड वेरिएंट में भी दो है। लाइक यहाँ पे तो कॉस्ट कटिंग कंपनी ने पूरी गाड़ी के अंदर कर दी है, चार पार्किंग सेंसर होने चाहिए थे। कैमरा जो है इसमें आपको नहीं मिलेगा, बट अगर आप अपग्रेड करवाते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम तो आप यहाँ पर कैमरा जो है वो लगवा सकते हैं। जो पीछे का ये बम्पर है वो कंप्लीट ब्लैकआउट ट्रीटमेंट में है, डिफ्यूजर काइंड ऑफ स्टाइल के साथ में रिफ्लेक्टर्स भी दिए हुए हैं। और ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फोकस एग्जॉस्ट सिस्टम जो है वो यहाँ पर नीचे की साइड में प्लेस किया हुआ है। तो क्या कुछ चीज़ें मिस थी वो मैंने आप लोगों को बताई, बाकी बेसिक सभी चीज़ें इसके अंदर आप लोगों को मिल जाती है। अब बूट जो है उसको ओपन करके देखते हैं। तो रिक्वेस्ट आंसर यहाँ पर बूट के लिए, एंड ये हाइड्रोलिक स्ट्रट्स के साथ में बूट ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप लोगों को पार्शियल ट्रे जो है वो नहीं मिलती है, बाकी जो बूट है वो काफ़ी बड़ा है। अब बूट साइज़ आप लोगों ने देखी। यहाँ पे एक चीज़ की थोड़ा सा जो है इशू मेरे को लगा कि ये जो फ्लोर है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे है, लिप से लाइक ये around nine to ten inch जो है वो नीचे जा रहा है। ये आप देख सकते हैं इतना मेरा हाथ जो है कवर हो रहा है, तो काफ़ी बड़ा पोर्शन नीचे है। तो लगेज आपको कैरी करने में और उतारने में थोड़ा सा जो है परेशानी आएगी अगर हैवी हुआ तो। और स्पेयर व्हील की बात करें तो अगेन आता है, जबकि इंडिया में नॉर्म्स हो गए हैं कि अब स्पेयर व्हील नहीं देगी कंपनी, बट फिर भी आई ट्वेंटी में one eighty five seventy R fourteen inches का एक स्पेयर व्हील जो है आपको कंपनी देती है। एक यहाँ पर हुक दिया हुआ है, बाकी पीछे कोई लाइट वगैरह नहीं है। यहाँ पर भी एक हुक जो है वो दिया हुआ है। एंड यहाँ से आप जो है सीट को रिलीज कर सकते हैं, लाइक ये पूरी बेंच फोल्ड जो है हो जाएगी। तो लास्ट वेरिएंट जो है ये बेसिक magna वेरिएंट में ये फीचर कंपनी ने दिया है, that is absolutely awesome. Exterior आप लोगों ने अच्छे से देखा, इंटीरियर में चलते हैं क्या कुछ आपको मिलता है। <laughs> <laughs> तो यहाँ पर आपको पावर विंडोज़ मिलती है, लाइक चारों गेट्स में आपको स्पीकर्स मिलते हैं, चार स्पीकर दिए हुए हैं, बॉटल होल्डर मिल जाता है, कॉइन होल्डर मिल जाता है। अगेन जैसा कि ब्लैक ट्रीटमेंट सभी वेरिएंट्स में मिलता आ रहा है, इसमें भी आपको मिलेगा। लॉक अनलॉक का स्विच यहीं पर दिया हुआ है और ये जो डिज़ाइन एलिमेंट्स है वो भी कंटिन्यू कैरी फॉरवर्ड किए गए हैं। प्लास्टिक क्वालिटी वगैरह सभी चीज़ें सेम हैं। तो बेसिक वेरिएंट जो है वो डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी, अगर जिसका बजट बहुत ज़्यादा टाइट है वो ले सकता है, अदरवाइज स्पोर्ट्स वेरिएंट पर भी आप शिफ्ट हो सकते हैं। अब अंदर चल के मैं आपको बताता हूँ स्पेस कैसी है। मैं आप लोगों को दूसरे वेरिएंट्स में बता चुका हूँ, बट डेफिनेटली अगर वो वेरिएंट्स आपने नहीं देखे हैं तो यहाँ पर भी आपको देखना चाहिए। आ, ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी स्पेस आपको मिलती है। नी रूम अच्छा है, लेग रूम जो है वो काफ़ी अच्छा है, आप आराम से ऐसे पैर रख के बैठ सकते हैं। थाई सपोर्ट आपको बहुत ही प्यारा मिलता है। सीट की लेंथ काफ़ी अच्छी है, मेरी हाइट फाइव टेन है तो मुझे कोई प्रॉब्लम जो है आती नहीं है। यहाँ पर रियर एसी ब्लोअर अगेन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, यू एस बी पोर्ट मिल जाती है, फ़ोन रखने की जगह भी मिल जाती है यहाँ पे। अब और क्या चाहिए। तो बेसिक वेरिएंट में ये फ्लोर हम्प जो जैसा दिया हुआ है, छोटा बच्चा यहाँ पर बीच में बैठेगा उसके पैर आराम से आ जाएंगे, उन्हें कोई दिक्कत जो है आएगी नहीं। आ, यहाँ पर डिमांड तो कर ही नहीं सकते हैं आर्म रेस्ट की, और इंटीग्रेटेड आपको हेडरेस्ट ज़रूर यहाँ पे मिलते हैं। ऊपर आपको एक ही हैंडल मिलता है, यहाँ पर लाइट मिलती है, इधर भी हैंडल और कोट हुक के साथ में मिलता है। तो ये सभी चीज़ें एक बार आपने वापस से देख ली। अब विंडो एरिया काफ़ी अच्छा है, क्वार्टर पैनल ग्लास यहाँ पर दिया हुआ है, क्लस्ट्रोफोबिक फील आपको बिल्कुल नहीं होगा because ऊपर जो है ये बैज कलर का इंटीरियर है, लाइक बैज नहीं है, काइंड ऑफ वाइटिश इंटीरियर जो है ऊपर दिया हुआ है। आगे चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आगे इसके अंदर क्या कुछ फीचर्स जो है कंपनी ऑफर कर रही है। यहाँ पर पीछे तीनों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट्स दिए हुए हैं। अंदर आना बाहर जाना काफ़ी आसान है और डेफिनेटली पुरानी वाली आई ट्वेंटी तो मेरे यहाँ पर थी, that's why मेरे कज़न के पास में, अगेन मेरे पास में नहीं थी। तो स्पेस जो है वो काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट जो है वो डायरेक्ट बैठने से ही आपको फील हो जाता है। अब यहाँ पे क्या कुछ मिलता है तो सारे पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ से मिरर्स को जो है आप इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली, लॉक अनलॉक जो है यहीं से कर सकते हैं। बॉटल होल्डर मिलता है, थोड़ी सी स्पेस यहाँ बचती है जो कि I don't think कि किसी के काम में आएगी। यहाँ पेपर्स वगैरह आपको अगर रखता है तो रख सकता है। यहाँ पर स्पीकर्स मिलते हैं, नॉर्मल स्पीकर्स हैं, इसका साउंड मैं आपको सुना दूंगा। एंड ये जो है कॉइन होल्डर दिया गया है। अब चलते हैं अंदर की साइड में। सीट हाइट जो है वो एडजस्टेबल नहीं है आगे पीछे, और ये जो बैक रेस्ट है उसको आप इंक्लाइन और रिक्लाइन जो है वो कर सकते हैं। नीचे जो है तीन पैडल दिए हुए हैं और साथ में एक डेड रेस्ट जो है वो भी, डेड पैडल जो है वो भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो अगेन ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ से आप बूट रिलीज़ कर सकते हैं। बूट आगे मैं आपको चल के बताने वाला हूँ। फ्यूज़ बॉक्स यहाँ पर है, हेडलाइट लेवलर दिया हुआ है, यहाँ पर आपको की जो है हाथ से लगानी पड़ेगी। अब आ गया है अंदर, तो की जो है मैं आपको बता देता हूँ, दो की मिलती है यहाँ पे इसके अंदर आप लोगों को। एक तो ये जो है नाइफ की है और एक नॉर्मल की है। इसमें लॉक अनलॉक एंड होल्ड करके रखेंगे तो बूट रिलीज जो है वो आप कर सकते हैं। तो गेट को कर लेता हूँ मैं बंद। तो एनालॉग को ये तो एनालॉग में डिजिटल मीटर मिलता है और जिसको मैं वापस से एक बार स्टार्ट करके आपको बता देता हूँ।
यहाँ पे जो है ये आर पी एम मीटर है एनालॉग में और इधर स्पीडोमीटर है राइट साइड में, बीच में एम I D दी हुई है। तो काइंड ऑफ जो है ये नहीं बोल सकते कि बहुत ही ज़्यादा बेसिक दे दिया या फीचर्स वगैरह यहाँ पर नहीं मिल रहे हैं। ऑलमोस्ट सभी काम के फीचर्स कंपनी ने यहाँ पर इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी दिए हैं। हाँ डिजिटल नहीं है वो एक अलग बात है, बट डेफिनेटली हाँ कोई अगर मेरे जैसा पर्सन है जिसको गाड़ी चलाना ज़्यादा पसंद है और एनालॉग से भी उसका काम चल जाएगा, तो यहाँ पर ये एनालॉग मीटर जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये भी देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। लाइक बीच में यहाँ पर एक डिज़ाइन दी हुई है, ये सारे जो शेड्स यहाँ पर कंपनी ने यूज़ कर रही है, छोटी छोटी चीज़ें बेसिक वेरिएंट में भी ध्यान रखी। लाइक ऐसा नहीं कर दिया है कि यार बेसिक वेरिएंट कोई लेने से हाँ, गलत सोचे कि यार गलत चीज़ ले ली, वो चीज़ नहीं है। यहाँ पर भी इसको बहुत अच्छी तरीके से कंपनी ने बनाया है। अब चलते हैं और आप लोगों को स्टीयरिंग व्हील दिखा देता हूँ। तो ये स्पोर्ट्स वेरिएंट में मिलती है, वैसी स्टीयरिंग व्हील इसमें भी आपको मिल जाती है। यहाँ पर ये अगेन सिल्वर फिनिश मिल जाती है। आ, ये रीसेट का बटन दिया हुआ है, ट्रिप वगैरह जो है आप यहीं से टोगल करके ये देख सकते हैं कि कितना आपको माइलेज मिल रहा है, कितनी रेंज वगैरह बची हुई है। तो ये सभी चीज़ें हैं। टाइम वगैरह आप यहीं से सेट कर सकते हैं। टेम्परेचर यहाँ पर बता रहा है, फ्यूल गेज यहाँ पर बता रहा है, लाइट आ रही है फ्यूल की, माल फंक्शन लाइट ऊपर दी हुई है, लेफ्ट साइड में बैटरी और ऑयल का जो साइन है वो आ रहा है। इधर आपको जो है हैंड ब्रेक और नीचे जो है आ, क्या बोलते हैं सीट बेल्ट की वार्निंग की जो लाइट है वो दिख दिखाई दे रही है। अब लेफ्ट साइड में क्या मिलता है, तो इधर आपको ये मोड्स मिल जाते हैं। अब स्टीयरिंग जो है वो एडजस्टेबल है यहाँ पर, रीच और ओके अरे गो इनसाइड, ठीक है। तो मतलब लाइक टेलीस्कोपिक एंड ये दोनों तरह से टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों तरफ से आपको स्टीयरिंग जो है वो एडजस्टेबल मिलती है बेस वेरिएंट के अंदर, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम कंट्रोल्स मिलते हैं, यहाँ से आप ये इन्हें टोगल कर सकते हैं। एफ एम वगैरह इधर के कॉल्स के मतलब फंक्शन दिए हैं, आपका फ़ोन कनेक्ट होगा तो आप फ़ोन वगैरह जो है यहाँ से पिकअप कर सकते हैं। तो ये टू डीन ऑडियो सिस्टम दिया हुआ है जो कि बेसिक आपका सारा काम कर जाएगा। लाइक आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करिए और सारे फीचर्स इसका यूज़ करिए। बट अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप इसको अपग्रेड करवा के एट इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम डलवा दीजिए। कोई भी एंड्रॉइड प्लेयर यहाँ पर प्लेस करवा सकते हैं जिसकी आप जो है जिसको आप यहाँ से ही चला पाएंगे। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर ये वॉल्यूम रॉकर्स वगैरह दिए गए हैं। वॉल्यूम जो है वो काफ़ी अच्छी आती है, चारों स्पीकर का आउटपुट काफ़ी अच्छा है, वो अपन सुन लेंगे। यहाँ पर ए सी दिया हुआ है, ए सी मैनुअल है, स्पोर्ट्स वेरिएंट में भी आता है, तो इसमें मैनुअल है तो कोई दिक्कत है नहीं as and such. Five speed का मैनुअल ट्रांसमिशन है। जिस गाड़ी में मैं बैठा हूँ ये पेट्रोल इंजन है, one point two litre one point five litre diesel engine के साथ में भी आती है। U S B port, twelve watt का power outlet like power out ये सॉकेट दिया हुआ है यहाँ पर। That's all, बस ये दो चीज़ यहाँ पर फ्रंट में मिलती है। एंड दो कप होल्डर मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक यहाँ पर दिया हुआ है और ये ब्लैक कलर की टिप काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे। लाइक ये प्रीमियम, पता नहीं क्यों मुझे पियानो ब्लैक फिनिश बहुत अच्छी लगती है। सॉफ्ट टच मटेरियल में आर्म रेस्ट, आर्म रेस्ट के नीचे भी स्टोरेज। यार ये सही में magna वेरिएंट है ना। आ, ये जो है आप देख सकते हैं कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलता है इसके अंदर आपको, तो अब और क्या चाहिए। magna ये स्पोर्ट्स वेरिएंट सोच रहा था बहुत अच्छा है, हाँ तो यही वेरिएंट ले लो, कुछ नहीं करवाना है आपको, ये बस एक डलवा देना, इसमें कैमरा लग जाएगा, एंड्रॉइड एंड्रॉइड प्लेयर डल जाएगा और आपका काम हो जाएगा। Manually adjustable I R V M, इधर आपको ये कार्ड होल्डर मिलता है और इस साइड में वैनिटी मिरर मिल जाता है, बहुत बढ़िया। सनग्लास होल्डर यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर भी ये लाइट्स जो हैं दी गई है। इधर आपको ये हैंडल मिलता है, इधर आपको कुछ नहीं मिलता है, वो वहाँ पर रिक्वायरमेंट भी नहीं है। शेड जो है वो कुछ इस साइज़ का है, आप देख सकते हैं।
तो that's all fabric. हाँ डेफिनेटली, तो फैब्रिक जो है वो काफ़ी अच्छा है। स्टिचिंग्स देखिए, स्टिचिंग्स के बीच में ये जो शेड है, मतलब लाइक जो ये स्ट्रिप टाइप बनाई गई है, इसका टेक्सचर काफ़ी अच्छा है, सीट्स काफ़ी अच्छी है। बट अगेन ये ब्लैक कलर की हो रही है, अभी देख सकते हैं डस्ट थोड़ी सी कैच कर रही है। तो डेफिनेटली इसको लेने के बाद में आप एक अच्छा सा कवर आपकी गाड़ी के लिए लगवा लीजिएगा, लाइक या जेन्युइन आप जो है Hyundai से भी परचेस कर सकते हैं, कई सारे शेड्स अवेलेबल होते हैं Hyundai के पास में। और ये जो हेडरेस्ट हैं वो आपको एडजस्टेबल यहाँ पर मिलते हैं। तो अब मैं आप लोगों को मेरा चेहरा बता देता हूँ। <laughs> सो गाइज़, आप लोगों ने देखा अच्छे से Hyundai i twenty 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 के बेसिक वेरिएंट magna को क्या कुछ फीचर्स इसमें मिलते हैं, सभी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी। डिस्क्रिप्शन में प्राइस लिख दूंगा। इस गाड़ी के ऊपर गुड़गांव के अंदर बेस्ट डील चाहिए, इस गाड़ी के ऊपर नहीं, लाइक Hyundai की किसी भी गाड़ी पे, तो डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर आप कॉल करिएगा, गाड़ी की अवेलेबिलिटी आपको जल्दी मिल जाएगी। मेरा आप रेफरेंस दे दीजिएगा और कुछ अगर आपको ऑफर वगैरह जो बेनिफिट वगैरह अवेलेबल होंगे वो डेफिनेटली आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अब i twenty की जो टेस्ट ड्राइव है वो डेफिनेटली एम्बार्गो के ऊपर है, तो जब एम्बार्गो हटेगा मैं ये सारी डिटेल्स आप लोगों को Instagram पे दूंगा, तो Instagram की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप कनेक्ट हो जाइए और जान लीजिए कि कब ड्राइव वगैरह क्या आने वाली है। और आप लोगों के जो भी क्वेश्चन है आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए, Instagram Facebook पे जहाँ पर भी आप अवेलेबल हो वहाँ पर क्वेश्चन कर लीजिए। With in a twenty four hour सभी के क्वेश्चन के आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। तो बस अगर वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले बटन को प्रेस कर देना। मैं कार्स बाइक स्कूटर्स की न्यूज़ सर्विस कंपेरिजन वाली वीडियो रेगुलर अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। मिलता हूँ कल इसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, have a nice day. हाँ फ्रेंड्स, ड्राइव सेफ।